Hello friends, मेरे चैनल Fashion study में आप सभी लोगों का बहुत स्वागत है। चलिए, आप अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छी लगेगी वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिएगा। चलिए मैं आज आप लोगों को बता देती हूँ, यहाँ पे बहुत ज़्यादा लोगों का क्वेश्चन है कि मैम मेरा 40 नंबर है, सिलेक्शन होगा या नहीं, इकतालीस नंबर है, कहीं किसी का 36 नंबर है, 25 नंबर है, 26 नंबर है। इतना मैसेज आ रहा है और इतना कॉल आ रहा है कि मैम बता दीजिए मेरा किस Counselling में नंबर आएगा, फर्स्ट में आएगा, सेकंड पे आएगा, कब आएगा मेरा नंबर, कि मेरा Admission हो भी पाएगा या नहीं हो पाएगा, मुझे एन एस टी आई लेना चाहिए, आई टी ओ टी लेना चाहिए। इतने सारे क्वेश्चन का मैं एक सोल्यूशन लेके आई हूँ, आप लोगों को थोड़ा सा बातों को क्लियर कर देती हूँ। देखिए इस वीडियो को मैं पिछले वीडियो में भी इस चीज़ को क्लियर बता चुकी हूँ, फिर से यही चीज़ एक बार मैं आप लोगों को बता देती हूँ। देखिए यहाँ पे मिनिमम, देखिए मिनिमम कट ऑफ यहाँ पे लोअर कट ऑफ दी हुई है, मार्क्स 100 के अंदर दिया हुआ है। देखिए आप लोगों के सामने जर्नल का 33, ओबीसी, एनसीएल और जर्नल ईडब्ल्यूएस वाले जो हैं उनका है 29 नंबर, एससी, एसटी, पीएच वालों का है 20 नंबर। देखिए ये कम से कम देखिए कट ऑफ, यानी कि देखिए मैं चीज़ों को क्लियर कर देती हूँ, यानी कि ये जो मार्क्स दिए हैं जर्नल का, ओबीसी का, एससी, एसटी का, ये सभी चीज़ें, ये इतना नंबर अगर आपका होगा, अगर आप इस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, अगर आपका इतना नंबर होगा तो आप कॉलेज चॉइस कर पाएंगे। ये चीज़ ध्यान रखिएगा। ऐसा नहीं है कि आपका आप जर्नल्स है, आपका 33 नंबर आ गया तो आप फाइनल मान ले कि आपका Admission हो ही जाना है। देखिए हालांकि मैं मानती हूँ इस बार Sewing Technology, Dress Making, Fashion designing, इन सभी की कट ऑफ बहुत कम जाएगी, क्योंकि लगभग लगभग बच्चों के 60 से 65 मार्क्स हैं, 60 से 65 मार्क्स के नीचे नीचे हैं ज़्यादातर लोगों के, और कुछ ही बच्चे होंगे जिनके 65 से ऊपर होंगे। हालांकि बहुत सारे बच्चे मैंने एवरेज निकाला है, इसलिए मैं बता रही हूँ आप लोगों को, एवरेज के हिसाब से देखा जाए तो 55 से नीचे नीचे सभी लोगों का नंबर है, 55 के लगभग लगभग Sewing Technology, Dress Making और फैशन। तो कहीं ना कहीं इन सभी को मिला के अगर एक एवरेज निकाला जाए तो कहीं ना कहीं ये एवरेज निकलता है कि कट ऑफ बहुत लो जाने वाली है। तो आप लोग परेशान मत होइए, अगर आपका इससे एबव नंबर आता है, इससे ऊपर नंबर आता, मान लीजिए जर्नल है 33 से ऊपर आ रहा, ओबीसी है, एनसीएल, जर्नल ईडब्ल्यूएस है आपके पास में, जर्नल में है आपके पास में ईडब्ल्यूएस है। देखिए ईडब्ल्यूएस बहुत लोगों के पास में जर्नल में है, लेकिन बहुत लोगों ने बनवाया नहीं, ठीक है। तो मैं आप लोगों को ईडब्ल्यूएस का मतलब भी बता दी, इकोनॉमिकल वीकनेस वीक सेक्शन है, जो इकोनॉमिक रूप से जो है वीक है, मतलब कि कमज़ोर है, उन लोगों का जर्नल में जो आते हैं उन लोगों का ईडब्ल्यूएस बनता है। तो अगर वो लोग उनतीस से उनके पास में कम है, ठीक है, नंबर, तो उनको तो कॉलेज चॉइस पहली बात तो करना ही नहीं है, क्योंकि उनका सिलेक्शन होगा नहीं, उनके लिए ऑप्शन ही नहीं होगा उनतीस से कम। अगर उनतीस से ज़्यादा है तो आप लोगों का मेरिट देखा जाएगा। अगर आपका मान लिया गया, मैं एक एग्जांपल दे के बताती हूँ आप लोगों को, मान लिया गया आपका आपका उनतीस नंबर पर आपको कॉलेज चॉइस दिया है, ठीक है, आपका चालीस नंबर है, और अगर चालीस नंबर आपका है, इकतालीस नंबर, बयालीस नंबर, तिरालीस, चौवालीस वाला पहुंच गया तो पहले उसको लिया जाएगा। ऐसा नहीं है आप कहेंगे कि उनतीस नंबर दिया हुआ है यहाँ पे, यहाँ पे सिर्फ कॉलेज चॉइस का दिया है। बार बार क्लियर करती हूँ, आप लोग अपना कन्फ्यूज़न दूर कर लीजिए। S C, S T, P H इन लोगों के लिए देखिए बीस नंबर पे आप कॉलेज चॉइस कर पाएंगे। बीस से ऊपर आता है, आप मेरिट लिस्ट में आते हैं तो फर्स्ट Counselling में नंबर आएगा, नहीं तो फिर सेकंड Counselling के लिए ट्राई करिए, थर्ड Counselling के लिए करिए। अगर किसी में नहीं आता तो लास्ट में स्पोर्ट वाले में अगर सीटें बचती हैं तो। और देखिए अगर आप फर्स्ट चॉइस में कॉलेज ले लेते हैं तो ये भी होता है कि आपके सामने एक ट्रांसफ़र का ऑप्शन भी आएगा। फर्स्ट में मान लीजिए कहीं आप पास में कॉलेज लेना चाहते हैं, आपको दूर कॉलेज मिल गया। आप चाहते थे, मान लीजिए एग्जाम्पल देती हूँ मैं आप लोगों को, मान लीजिए आप इलाहाबाद लेना चाह रहे कॉलेज, ठीक है, आपको मिल गया शिमला, ठीक है, आपको मिल गया शिमला, लेकिन आप चाह रहे थे इलाहाबाद लेने के लिए, तो आप अगर अपना Counselling करवा लेते हैं, Counselling करवाने के बाद में देखिए आपको ऑप्शन मिलेगा ट्रांसफ़र का। अगर नहीं हुआ कोई बात नहीं, सेकंड Counselling के बाद भी एक राउंड आपको मिलेगा ट्रांसफ़र के लिए, फिर आपको थर्ड राउंड के बाद भी एक राउंड मिलेगा ट्रांसफ़र के लिए। तो आपका देखिए जब सारी की सारी सीटें कवर हो जाती है, फिर भी एक दो राउंड ऐसा मिलता है कि आपको ट्रांसफ़र के लिए मिलता है। तो आप लोग परेशान मत होइए, आप लोग जो है अपना Counselling करवाइए, देखिए कहाँ पे मिलता है। देखिए ऐसा नहीं है कि आपके एकदम कम नंबर है तो आपका जो है ITOT में Admission हो जाएगा, वहाँ भी मेरिट बनती है, वहाँ भी पहले उन बच्चों को लिया जाएगा जिनके नंबर ज़्यादा होंगे। तो आप लोग परेशान मत होइए, जैसे ही डेट आती है, देखिए चलिए मैं आप लोगों को वेबसाइट पे भी ले चल के दिखाती हूँ कि वहाँ पे क्या कंडीशन है। अभी आप लोगों की Counselling की डेट आई है नहीं आई है, कब तक आने की उम्मीद है, एक बार हम लोग वेबसाइट पे चल के वहाँ का भी देख लेते हैं, ठीक है। चलिए वेबसाइट पे चलते हैं, मैं आप लोगों को वेबसाइट पे लेके चलती हूँ। देखिए यहाँ पे मैं आप लोगों को वेबसाइट पे लेके आई हूँ, आप लोग वेबसाइट पे आ गए, ठीक है। यहाँ पे देखिए Nimi online admission dot in आप लोगों को दिखाई दे रहा, आप इस वेबसाइट पर आ जाइए। फिर इसके बाद में यहाँ पे आप लॉगिन करिए, देखिए आप यहाँ पे आ गए, फिर यहाँ पे आपने लॉगिन किया, फिर देखिए आप यहाँ पे आ गए हैं डेस्कटॉप पे। अब देखिए यहाँ पे साइड में दिया हुआ इम्पोर्टेंट डेट, देखिए जैसे कि आप लोगों का रिजल्ट 26 को आना था, 26 को नहीं आए। फिर आपको एक डेट दी गई उनतीस तारीख के, उनतीस सात को, उनतीस सात को भी नहीं आया। आया कब आपका? एक आठ को आया। एक तारीख को आपका, एक अगस्त को आपका रिजल्ट आया, ठीक है। फिर रिजल्ट आने के साथ साथ में आपकी काउंसलिंग डेट है और सभी चीज़ें हैं, ये सभी चीज़ें यहाँ पे दे देनी चाहिए थी, ठीक है। जिसके लिए बच्चे बहुत ज़्यादा परेशान है कि मैम काउंसलिंग कब होगी, एक हज़ार रुपये की फ़ीस हमको कब पेमेंट करवाना है, फाइनल एडमिशन कब होगा, सेकंड काउंसलिंग कब होगी। बहुत सारे क्वेश्चन है, बहुत सारे क्वेश्चन जो है आ भी रहे, व्हाट्सअप पे भी मैसेज आ रहा है और जो है यूट्यूब पे भी सब कमेंट करके पूछ रहे हैं कि कब जो है होगा काउंसलिंग वगैरह, कब होगा, कब हमको फ़ीस पेमेंट करना है। तो देखिए यहाँ पे इम्पोर्टेंट डेट्स दी जाए तो देखिए अभी आपका जो डेट है सभी की सभी डेट देख सकते हैं आप लोग, इम्पोर्टेंट डेट यहाँ पे। चलिए मैं थोड़ा सा जूम भी करके आप लोगों को दिखा देती हूँ। यहाँ पे देखिए आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे देखिए छः छः दो हज़ार बाईस ऑनलाइन एप्लीकेशन आपका स्टार्ट हुआ था पच्चीस तारीख तक, फिर आपकी डेट आगे बढ़ाई गई थी। फिर ग्यारह तारीख से सत्रह तारीख तक मॉक एग्जामिनेशन हुआ, ग्यारह से सत्रह तारीख तक आपका हॉल टिकट डाउनलोड हुआ है। फिर सत्रह तारीख को आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम हुआ है। फिर देखिए छब्बीस तारीख को आपका रिजल्ट पब्लिश होना था जो कि हुआ नहीं। आपको यहाँ पे वेबसाइट भी दिया है, Nimi online admission dot in website है। फिर देखिए आपका हुआ नहीं, फिर आपको डेट कब मिली, आपको उनतीस तारीख डेट मिली, उनतीस तारीख के बाद में आपका उस दिन भी नहीं पब्लिश हुआ। फिर आपको एक तारीख डेट मिली, एक तारीख डेट मिलने के साथ साथ आपको न्यू डेट दे देनी चाहिए थी। देखिए यहाँ पे फर्स्ट काउंसलिंग प्रेस, देखिए फर्स्ट काउंसलिंग का प्रेस दिया हुआ अट्ठाईस सात, ठीक है, अट्ठाईस सात से आठ आठ दो हज़ार बाईस तक दिया हुआ। लेकिन देखिए जब आपका रिजल्ट ही एक तारीख को निकला तो ये तो डेट एक्सपायर हो गई आपकी। इसके साथ में आपको ये डेट दे देनी चाहिए थी, जो कि डेट अभी तक वेबसाइट पे अवेलेबल नहीं हुई है। कोई भी डेट, कोई भी सूचना, जब तक कोई सूचना नहीं आ जाती मैं आप लोगों को कुछ नहीं कह सकती कि कब आएगा। देखिए रिजल्ट भी देर हुआ, आप लोगों का काउंसलिंग भी देर हो रहा है। इसका कहीं ना कहीं एक रीज़न है जो cits वाले स्टूडेंट है 2021 के सेशन वाले हैं वो लोग कर रहे हैं, उनका एग्ज़ाम पोस्टपोन होके जो है 28 तारीख तक चला गया। 24 से 28 तारीख तक उनका एग्ज़ाम होना है और 7 तारीख से उनका प्रैक्टिकल शुरू हुआ। तो कहीं ना कहीं दोनों चीज़ें मैच होनी चाहिए, आप लोगों का काउंसलिंग और उनका एग्जामिनेशन दोनों का काम साथ साथ में होता, तो शायद इसी वजह से थोड़ा लेट किया जा रहा हो। आप लोग परेशान मत होइए, एक दो दिन में आप लोगों का जल्दी से जल्दी ही आ जाएगा, आप लोगों का काउंसलिंग की डेट भी आ जाएगी और भी चीज़ें आप लोगों को क्लियर कर दिया जाएगा वेबसाइट पर। डॉक्यूमेंट्स वगैरह से रिलेटेड वीडियो मैं अपने जो है चैनल पर ले ही आई हूँ, किस एनएसटीआई में कितना मिस चार्ज है, किस एनएसटीआई में क्या सुविधा है, सारा का सारा। कुछ इलाहाबाद एन हुआ, इंदौर NSTI हुआ और कुछ NSTI की मैंने वीडियो भी डाली है कि वीडियो NSTI देखने में कैसा लगता है। आप लोग मेरे चैनल से जुड़े रहिए और जाके जो है वहाँ पे वीडियो वगैरह देख सकते हैं, मेस वगैरह देख सकते हैं किस तरीके का है, किस तरीके से आप लोगों को आगे प्रोसेस करना है, क्या करना है, सभी चीज़ें, फ़ीस कितनी है, मेस चार्ज कितना है, हॉस्टल का कितना है, सभी की सभी वीडियो मैं लोड कर चुकी हूँ। आप लोग मेरे चैनल से देख सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगेगी लाइक ज़रूर करिएगा, क्योंकि देखते बहुत सारे लोग हैं, लाइक बहुत कम आता है। तो आप लोगों को अच्छी लगेगी तो लाइक ज़रूर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। cits से जुड़ी और जानकारी के लिए लगातार मेरे चैनल से बने रहिए। आज की वीडियो में इतना ही। Thank you.